हेलो एवरीवन, आज हम लोग president की जो बची हुई पावर्स हैं, जो लास्ट वीडियो में बच गई थे, उसको कवर करेंगे। तो लास्ट हम लोगों ने मिलिट्री पावर तक किया है, तो उसके बाद आज हम लोग डिप्लोमेटिक पावर से स्टार्ट करेंगे। डिप्लोमेटिक पावर, कूटनीतिक शक्तियाँ, मतलब भारत देश के अन्य देशों के साथ जो संबंध होते हैं, उनके साथ जो ट्रीटीज साइन की जाती हैं, समय समय पे जो एमओयूज होते हैं, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, है ना, वो सारे के सारे राष्ट्रपति के नाम से किए जाते हैं। और इसके साथ में जैसे ही मैंने यहाँ पे इसमें मेंशन किया है प्रेसिडेंट एडवाइस ऑफ मिनिस्टर्स, है ना, उनके हिसाब से काम होता है। और उसके साथ में पार्लियामेंट का रेटिफिकेशन बहुत ज़रूरी होता है, है ना, क्योंकि हम लोग पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में रह रहे हैं, पार्लियामेंट जो है वो अल्टीमेट है, तो उसका रेटिफिकेशन, जो भी ट्रीटी होगी, जो भी कुछ होगा, वो जाके सदन के पटल पे रखना होता है और सदन से पारित करवाना होता है और सदन को अवगत, मतलब उसको बताना होता है। यह है डिप्लोमेटिक रिलेशंस, उसमें राष्ट्रपति की क्या भूमिका है। आगे देखिए, इसके बाद आती हैं राष्ट्रपति की लेजिस्लेटिव पावर्स। लेजिस्लेटिव मतलब विधायी शक्तियां। विधायी शक्ति मतलब संसद के अंदर राष्ट्रपति जी की क्या भूमिका है। एक तो यह है कि वो बिल से रिलेटेड जो मैंने आपको बताई है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे काम हैं जो राष्ट्रपति जी करते हैं, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा राष्ट्रपति जी करते हैं। सही है। देखिए, सबसे पहली चीज होती है सदन, संसद के सदनों को बुलाना, मतलब समन करना। जब संसद का मतलब पार्लियामेंट का जो सेशन होता है, है ना, दो सेशन के बीच में हमेशा कभी भी छह महीने से ज़्यादा का तो गैप नहीं होना चाहिए, है ना, ये रूल है। तो आ, उनको जब बुलाना होता है, जब फर्स्ट मीटिंग होती है, तो वो किसके नाम से बुलाया जाता है? राष्ट्रपति जी, ठीक है। उसके बाद प्रोरोग, प्रोरोग का मतलब होता है समाप्त करना, P R O R O G, prorogue, G U E, है ना, प्रोरोग कहते हैं समाप्त करने को। ये टर्म्स हैं जो स्पेसिफिकली पॉलिटी में मेंशन, पॉलिटी में यूज किए जाते हैं। चलिए, उसके बाद आता है इनकी जो पावर्स हैं वो देखते हैं। जैसे power to dissolve the lower house, सरकार का जो पाँच साल का टाइम पीरियड है जब वो समाप्त हो जाता है तो उसके बाद जब वो सदन भंग किया जाता है, प्रधानमंत्री जी अपना इस्तीफा सौंपते हैं, तो राष्ट्रपति जी सदन को भंग करते हैं। या उसके पहले अगर सरकार गिर जाती है किन्हीं कारणों से, तो राष्ट्रपति जी को शक्ति होती है कि वो सदन को भंग कर देते हैं और छः महीने के अंदर इलेक्शन करवाना ज़रूरी होता है। देखिए, ये भी याद रखिएगा, हमारे देश के अंदर ये व्यवस्था है कि गाँव में ग्राम पंचायत के चुनाव से लेकर राष्ट्रपति का, ग्राम पंचायत का चुनाव सबसे छोटा होता है और राष्ट्रपति जी का सबसे बड़ा चुनाव, मतलब पावर के उससे देखे तो, है ना, तो ये हर एक चुनाव के अंदर within six months next election करवाना जरूरी होता है। उसके बाद आता है power to summon a joint sitting of both the houses. अगर दोनों सदनों में किसी बिल के ऊपर कोई मतभेद है या किसी मुद्दे पे कोई मतभेद है या डेडलॉक बना हुआ है, कोई ऐसी परिस्थिति देश में उत्पन्न हो गई है, या सरकार ने कोई ऐसा डिसीजन ले लिया है कि संसद नहीं चल रहा है, है ना, सदन में कार्यवाही नहीं हो रही है, तो फिर क्या हो, तो राष्ट्रपति जी दोनों सदनों की ज्वाइंट सिटिंग, मतलब lower house Lok Sabha, upper house Rajya Sabha, दोनों सदनों की जो मीटिंग है उसे कॉल करते हैं, है ना, जिससे कि वो डेडलॉक खत्म हो सके।
उसके अलावा आर्टिकल 87 में मेंशन है कि जो ओपनिंग एड्रेस होता है, जब नई सरकार का गठन होता है, गठन होने के बाद जो ओपनिंग एड्रेस होता है वो राष्ट्रपति जी के द्वारा किया जाता है। Right to address and to send messages article 86 में है कि वो समय समय पे संसद को एड्रेस भी कर सकते हैं और साथ में जब उनको कोई कोई कुछ लगता है कि उनका कोई विचार संसद में जाना चाहिए और या कोई मैसेज उन्हें देना होता है तो वो संसद को कोई भी मैसेज या एड्रेस ये दोनों चीज़ें कर सकते हैं अंडर आर्टिकल 86। इसके बाद जो पावर है वो है नॉमिनेशन की, nominating members to the houses, both the houses. एक तो होता है चुनाव, एक होता है नॉमिनेट करना, है ना। चुनाव में तो इलेक्शन होता है, उसमें तो हम लोग पार्टिसिपेट करते हैं। नॉमिनेशन के अंदर क्या होता है कि कुछ लोग जो कि जब संविधान, जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया तो उसमें ये चीज़ रखी गई कि एक तो इलेक्शन के द्वारा आ ही जाएँगे सारा, मतलब पूरे भारत का रिप्रेजेंटेशन होगा, लेकिन उसके अलावा भी जैसे कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जिनका शायद रिप्रेजेंटेशन उतना ना हो, है ना, और तो उसलिए उन लोगों का एक नॉमिनेशन की व्यवस्था की गई। नॉमिनेशन है ना, तो लोकसभा के अंदर दो लोगों का नॉमिनेशन किया जाता है, वो होते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के, आंग्ल आंग्ल भारतीय समुदाय, मतलब ये ब्रिटिशर्स हैं जो भारत में रह गए उस समय पे, तो दो लोग जिससे कि इनकी जो भी बात है, इनके समाज की, इनकी प्रॉब्लम्स या कुछ भी, ये संसद के समक्ष रख सकते हैं अपनी बातें। दूसरा है राज्यसभा के अंदर 12 लोगों का नॉमिनेशन किया जाता है, और याद रखिएगा राष्ट्रपति जी कर रहे हैं, लेकिन कौन कर रहा है असल में, ये कर रहा है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। तो राज्यसभा के अंदर 12 लोगों का नॉमिनेशन होता है जो कि किस फील्ड से आते हैं, literature, science, art and social service, इस फील्ड से आते हैं, है ना। जैसे कि सचिन तेंदुलकर जी वो राज्यसभा के सदस्य थे, रेखा फिल्म इंडस्ट्री से है वो राज्यसभा की सदस्य थी, है ना। और इसके साथ में सबसे पहली फिल्म इंडस्ट्री से जो एक्ट्रेस थी जो राज्यसभा की सदस्य रही हैं वो थी नरगिस दत्त। तो समय समय पे मतलब जब ये राज्यसभा में ये 12 लोगों का नॉमिनेशन राष्ट्रपति जी के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा और क्या काम होते हैं, इसके अलावा राष्ट्रपति जी के नाम से क्या किया जाता है, laying reports etcetera before parliament. सदन के पटल पर बहुत सारी रिपोर्ट रखी जाती हैं। फॉर एग्जांपल जैसे बजट है या कैग की रिपोर्ट जो मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में भी बताया था, comptroller and auditor general of India under article 148 काम करते हैं, है ना, फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट्स। तो मतलब ये होता है कि देश के अंदर जो भी चल रहा है वो आपको रिपोर्ट देनी है, है ना। रिपोर्ट जो होती है किसके, संसद में दी जाती है। मतलब आपने जो भी काम किया है, जो कुछ भी हो रहा है आपको बताना होता है कि भाई ये चीज़ हमने की है। जैसे घर में बताया जाता है ना, जो कुछ भी हो रहा है आप बताते हो ना, उसी तरीके से सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं वो संसद के समक्ष प्रस्तुत की जाती हैं। किसके नाम से, राष्ट्रपति जी। उसके बाद देखिए जैसे अब तक जैसे जो हमने बातें की हैं, ये तो ये है कि जो काम हो गया उसके बाद बताना, या कोई जैसे बिल आता है तो जैसे मैंने बताया आप लोगों को लोकसभा, राज्यसभा या राज्यसभा, लोकसभा और फिर राष्ट्रपति जी के पास जाएगा। लेकिन ऐसे कई सारे बिल्स होते हैं जो पहले जिनमें राष्ट्रपति जी की परमिशन ली जाती है, उसके बाद वो संसद में इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, है ना। तो एक तो उनमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है मनी बिल। पैसे से संबंधित जो भी चीज़ होगी वो पहले राष्ट्रपति जी से पूछा जाता है, उसके बाद वो संसद में रखी जाती है। अगर बजट पास नहीं होता है, अगर कभी ऐसा हुआ कि बजट पास नहीं हुआ तो संसद जो सरकार होती है वो गिर जाती है, है ना, उसको त्यागपत्र देना पड़ता है। तो इसमें पहला कौन सी चीज़ है, फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स और the alteration of boundaries of existing states. ये आर्टिकल थ्री में मेंशन किया गया है कि कोई अगर नया राज्य बनाना हो, है ना, या कोई एग्जिस्टिंग जो स्टेट है उसकी बाउंड्री में कोई ऑल्टरेशन करना हो, तो फिर पहले राष्ट्रपति जी से परमिशन ली जाती है। इसके अलावा मनी बिल, जैसे मैंने बताया धन विधेयक, पहले पूछा जाता है। देखो ऐसा होता है ना कि घर के अंदर आप बहुत सारे काम होते हैं जो कर ले, जब अडल्ट हो गए आप तो आप बहुत सारे काम बाहर करके आ जाओगे, उसके बाद आके आप सूचित कर दोगे भाई ऐसा हुआ है, मैंने ये कर दिया है। लेकिन जब तक आप कमाते नहीं हो, आप अपने घर वालों के अंडर में रहते हो, वो आपको खर्चा दे रहे हैं, आपका पूरा का पूरा जो एक्सपेंडिचर है वो वहन कर रहे हैं, तो वो जब पैसे देते हैं तो आपको बताना होता है कि कहाँ पे आप वो पैसा खर्च करोगे, है ना। तो बाकी की चीज़ें आप बाद में भी बता सकते हो, लेकिन पैसे के समय पे फॉर एग्जांपल आपने इतने हज़ार रुपए चाहिए तो क्यों चाहिए भाई, क्यों खर, कहाँ खर्चा करना है। सेम टू सेम राष्ट्रपति जी से पहले परमिशन ली जाती है, तब वो बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है। इसके बाद expenditure from the consolidated fund of India. Consolidated fund जो होता है भारत में तीन तरह के फंड होते हैं ना, एक कंटिजेंसी होता है, एक पब्लिक अकाउंट होता है और एक ये वाला फंड होता है। इसके ऊपर हम लोग कभी फिर एक मैं अलग वीडियो बनाऊंगी तो उसमें मैं बताऊंगी ये तीनों तरह के क्या अलग अलग क्या फंड होते हैं। कंसोलिडेटेड फंड को आप इस तरीके से समझो जैसे कि आपके घर के अंदर जो सेफ होता है, जहाँ से आप जो एक नॉर्मल जो आपका खर्चा होता है जहाँ रखा रहता है, है ना, तो सेफ का जो लॉकर हो गया वो हो गया कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। बाकी के फंड है वो जो छुपे हुए हैं, अलग रखे हुए हैं, है ना। आप जैसे इमरजेंसी के लिए कोई पैसा रख दिया वो अलग छुपा के आपने रखा है, तो सेफ के अंदर आपने पैसा रखा हुआ है तो वहां से जो पैसा लिया जाएगा तो पापा या मम्मी की परमिशन से लिया जाएगा ना भाई, है ना। तो ये क्या है, एक्सपेंडिचर अगर आप वहां से करोगे सेफ में से तो पहले परमिशन लोगे पापा की, तो वो यही है कि पहले भाई राष्ट्रपति जी की परमिशन होगी तो उसमें से खर्चा किया जाएगा, सही है। आगे देखिए, एक इनकी महत्वपूर्ण बहुत ही ज्यादा लेजिस्लेटिव पावर होती है, वो होती है वीटो पावर, ठीक है। वीटो पावर बिल से संबंधित होती है, जैसे राष्ट्रपति जी के पास कोई बिल गया, वो उसको मंजूरी देंगे या नहीं देंगे, ये होती है वीटो पावर, ठीक है। वीटो पावर कैसे होती है, आर्टिकल 111 में ये मेंशन किया गया है कि कोई भी बिल जब राष्ट्रपति जी के पास जाता है तो राष्ट्रपति जी के पास तीन रास्ते होते हैं, है ना, तीन ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। फर्स्ट होता है या तो उसे स्वीकृति दे देंगे, एसेंट, ठीक है। दूसरा होता है विदहोल्ड कर लेना, मतलब रोक के रख लेना अपने पास में। और तीसरा होता है उसे वापस भेज देना, सही है। तो जिसमें विदहोल्ड करना होता है, जो अपने पास रोकना होता है, वो होती है वीटो पावर, उसको वीटो पावर बोलते हैं। अब वो किस तरीके से है ये हम लोग अभी देखते हैं। नॉर्मली चार तरीके की वीटो पावर्स होती हैं। पहला है एब्सोल्यूट वीटो, फिर क्वालिफाइड वीटो, फिर सस्पेंसिव वीटो और फिर पॉकेट वीटो। इनमें से जो क्वालिफाइड वीटो है वो हमारे राष्ट्रपति जी के पास नहीं होता है। ये वाली जो पावर है ये अमेरिकन president की पावर है। ये क्वेश्चन भी आ जाता है बहुत बार, जैसे कि आपको ये चार पावर्स दे दी हैं, चार ये वीटो पावर वहाँ पे मेंशन कर दी और फिर उसमें आपसे पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी वीटो पावर है जो हमारे देश के राष्ट्रपति के पास नहीं है, तो उसमें होती है क्वालिफाइड वीटो, सही है। तो इनमें से बाकी की जो तीन है, एब्सोल्यूट, सस्पेंसिव और पॉकेट, ये हमारे देश के राष्ट्रपति के पास है। अब इनको समझते हैं कि ये होती कैसी हैं। एब्सोल्यूट वीटो मतलब पूर्ण वीटो एक तरीके से, किसी चीज़ को मतलब किसी बिल को बिल्कुल उस पर सहमति नहीं देनी है ना, उसको रोक ही देना बिल्कुल। तो देखो ऐसा है कि जैसे मैंने पहले भी बताया, हमारे राष्ट्रपति जी की शक्तियां हैं लेकिन वो बंधी हुई शक्तियां हैं। तो अगर वो किसी भी बिल को एकदम से मना नहीं करेंगे, कर सकते कि, कि भाई मैं इसको करूंगा ही नहीं, तो इसलिए एब्सोल्यूट वीटो की भी कुछ कंडीशंस हैं जिसमें एब्सोल्यूट वीटो लगता है, है ना। तो पहला क्या है, पहली कौन सी कंडीशन है, प्राइवेट मेंबर्स बिल। संसद का कोई भी सदस्य जो कि मंत्री ना हो, क्योंकि मंत्री है तो मतलब सरकार है, तो सरकार को तो सरकार अपना बिल ही क्यों रुकवाएगी, मतलब बिल रुकवाएगी इन द सेंस कि मतलब राष्ट्रपति जी भी क्योंकि सरकार का पार्ट है तो वो क्यों वो करेंगे, है ना, इनके सब वो एक ही दल से संबंधित हो तो, है ना, तो वो क्यों मना करेंगे। लेकिन उसमें क्या प्राइवेट मेंबर का अगर किसी का बिल है तो उसमें वो एब्सोल्यूट वीटो लगा देते हैं, मतलब वो जरूरी नहीं है उस पर साइन या मतलब उसको पास करें। दूसरा होता है एक परिस्थिति उत्पन्न हो जाती है, समझिए कि सरकार जो उस समय पे है उसने त्यागपत्र दे दिया है, है ना, मतलब सरकार का जो टाइम पीरियड है खत्म हो गया, सरकार गिर गई फॉर एग्जाम्पल, तो उसके पहले वो जो बिल है वो दोनों सदनों से पास हो चुका है और राष्ट्रपति के पास पहुंच चुका है, लेकिन सरकार उसी बीच में सरकार गिर जाती है। तो अब क्या हो, तो जो नई सरकार आई है इन केस अगर वो उस बिल में इंटरेस्ट ही ना दिखाए तो राष्ट्रपति जी जो है मतलब मना कर दे कि भाई आप इसको मतलब म, म, आप साइन मत कीजिए इसके ऊपर, आप इसको मतलब कंसेंट मत दीजिए अपनी, है ना। तो फिर क्या होता है कि वो बिल वहीं का वहीं लैप्स हो जाता है, और ज़्यादातर कई बार इस तरह से होती भी हैं परिस्थितियां, है ना, तो वो बिल वहीं का वहीं लैप्स माना जाता है। और कई बार ऐसा भी होता है कि जैसे राष्ट्रपति जी ने समझिए फॉर एग्जाम्पल के तौर पर कि जैसे जो बिल भेजा है राष्ट्रपति जी ने उसके अंदर देखा भाई उसके अंदर उनको प्रावधान कुछ लगा कि भाई ये थोड़ा चेंज होना चाहिए, और उन्होंने वो बिल जो नई सरकार का गठन हुआ है उस सदन में भेज दिया कि आप इसको रिकंसिडर कीजिए, तो वो लोग दोबारा उसे भेजते ही नहीं है रिकंसिडरेशन के लिए, है ना। मतलब यहाँ पे बिल्कुल एब्सोल्यूट वीटो लग जाता है और इसको बोलते हैं लैप्स होना, वो बिल लैप्स हो गया। लैप्स का मतलब एल ए पी एस ई, मतलब वो बिल्कुल वहीं का वहीं खत्म माना जाता है।
इसके बाद जो वीटो आता है वो होता है सस्पेंसिव वीटो, निलंबित करना किसी चीज़ को, मतलब आपने उसको ख़त्म नहीं किया है, जैसे होता है ना किसी को जॉब से सस्पेंड कर दिया, ख़त्म नहीं, उसको हटाया नहीं जाता है, लेकिन कुछ कुछ इंक्वायरी या कुछ इस तरीके से बैठती है, उसके बाद अगर वो सही मान वो होता है तो फिर वो वापस जॉब में रख लिया जाता है ना। इसी तरीके से इसमें होता है। समझिए कि कोई बिल राष्ट्रपति जी के पास भेजा, राष्ट्रपति जी को उसमें किन्हीं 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 पॉइंट्स पे ऑब्जेक्शन है, है ना, कोई पैराग्राफ या कुछ भी उनको लग रहा है कि थोड़ा चेंज होना चाहिए या लैंग्वेज या कुछ भी, है ना, तो वो वापस सरकार के पास उसको भेजेंगे कि भाई आप इसको जो है रिकंसिडर कीजिए। अगर वो रिकंसिडरेशन में अगर उन लोगों ने वापस वो बिल पास करके वापस राष्ट्रपति जी के पास भेज दिया तो वो जो राष्ट्रपति जी फिर एक तरीके से उनको ये कंपल्जन हो जाता है कि राष्ट्रपति जी को फिर उस पर साइन करने ही पड़ेंगे। एक बात। दूसरी बात, कोई भी मनी बिल कभी भी रिकंसिडरेशन के लिए नहीं भेजा जाता है, मतलब जो भी बिल धन से संबंधित है वो कभी भी रिकंसिडरेशन के लिए नहीं भेजा जाता है। कारण क्या है? कारण यह है क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया है कि वो राष्ट्रपति जी की मंजूरी के बाद ही तो संसद में लाया गया है ना। एक बात। दूसरी बात और समझिए, कोई भी बिल लोकसभा के अंदर धन विधेयक है या नहीं है ये कौन तय करता है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम्स में ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोई भी बिल लोकसभा के अंदर ये कौन तय करेगा उस बिल से जब वो इंट्रोड्यूस होता है कि वो आ, मनी बिल है या नहीं है, ये तय कौन करता है? ये तय कर, तय, तय करते हैं स्पीकर, लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं इस चीज़ को वो तय करते हैं। इसके बाद देखिए पॉकेट वीटो। पॉकेट मतलब जैसे जेब में आपने कोई चीज़ रख ली, मतलब इसमें करते हैं कि इसमें होता क्या है, neither ratifies nor rejects nor returns. राष्ट्रपति जी जो होते हैं वो ना तो किसी बिल को स्वीकृति देते, ना तो उस बिल को स्वीकृति देते हैं, ना उसे वो अस्वीकृत करते हैं, और ना ही वो उसे दोबारा से उसके रिकंसिडरेशन के लिए पुनः सोचने हेतु उसको दोबारा से भेजते हैं। इसमें क्या है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो ये लिखा हुआ है कि जैसे दोनों सदनों से बिल पास हुआ और वो पहुंच गया राष्ट्रपति जी के पास, तो राष्ट्रपति जी उसे कितने समय में वापस भेजें, समय का भी तो होता है ना, तो कितने समय में उसे वापस भेजें, तो वहां पे लिखा हुआ है एज सून एज पॉसिबल। अब वो एज सून एज पॉसिबल राष्ट्रपति जी कितने समय को मानते हैं, अब वो उनकी डिस्क्रिप्शन पे निर्भर करता है। तो ये भी ये होता है पॉकेट वीटो, उन्होंने रख लिया, अब वो सोच रहे हैं उस चीज़ के ऊपर, बस, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पावर है राष्ट्रपति जी की, president की, वो है ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर, और ये भी लेजिस्लेटिव पावर ही है। ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर होती है, ऑर्डिनेंस एक तरीके से आप समझिए जैसे अध्यादेश ये शब्द है, लेकिन ये होता है सेम टू सेम, ये पैरेलल पावर है जो कि पार्लियामेंट की पावर है, जो लोकसभा और राज्यसभा की जो पावर है वो बिल्कुल पैरेलल पावर, ये ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर होती है president की, लेकिन ये कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेज के लिए बनाई गई है, है ना। जैसे देश के अंदर कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है, जैसे लास्ट ईयर पूरा और ये अभी भी कोविड का जो समय है ना, तो ये बिल्कुल एक नोवल सिचुएशन है जो कि पहले कभी हमने नहीं देखी थी और अभी भी हम लोग उससे जूझ रहे हैं। तो ऐसे समय में ये बिल्कुल इमरजेंसी का समय है ना, समय है, इमरजेंसी लगी नहीं है लेकिन लग सकती थी, ठीक है। आ, तो ऐसे चांसेस, ऐसी सिचुएशंस ये हैं, है ना, इस तरीके से। तो हालाँकि उसमें जो हमारी इमरजेंसी के जो प्रोविजंस है मैं आज मैं बाद में बताऊँगी, उसमें अलग तरीके का एक वो है, वो मैं आपको समझाऊँगी जब हम उस, उस टॉपिक पे आएँगे। तो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर वो ऐसे सिचुएशंस के लिए है जैसे कि आप इसमें देखिए, ऐसी कोई परिस्थिति उत्पन्न हो गई है कि सरकार को तुरंत कोई निर्णय ऐसा लेना है, है ना, और उस समय पे है क्या, उस समय पे सदन जो है वो उस सत्र उसका नहीं चल रहा है। लोकसभा अगर समझो कि जैसे लोकसभा का चल रहा है, राज्यसभा का नहीं चल रहा है, या फिर दोनों ही सदन उस समय पे नहीं चल रहे हैं, तो उस समय पे क्या हो और वो ज़रूरी है करना, तो उस समय पे क्या किया जाता है, पार्लियामेंट को एक तरीके से, पार्लियामेंट के जो दोनों सदन हैं, लोकसभा राज्यसभा, इनको बाईपास करके बिल जो है वो सीधा का सीधा राष्ट्रपति जी के पास पहुंचा दिया जाता है और राष्ट्रपति जी उस पर डायरेक्ट एकदम से उसको कंसेंट दे देते हैं और वो एक्ट में तब्दील हो जाता है। सही है। ये होता किसके उससे है, ये होता है advice of council of ministers. सही है बिल्कुल। लेकिन इसके साथ में परिस्थिति ये लगती है कि ये जब सदन की कार्यवाही शुरू होगी तो जिस दिन से कार्यवाही शुरू हो रही है उसके छह हफ्ते के अंदर इस बिल को रेटिफाई करवाना जरूरी होता है। ये होता है ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर, और इसको कई बार मिसयूज भी कर लिया जाता है। ये अंडर आर्टिकल 123, और ये इंपॉर्टेंट है, अध्यादेश की जो शक्ति होती है राष्ट्रपति की, वो कौन से आर्टिकल में आती है और वो शक्ति होती क्या है। सही है। अब देखिए उसके बाद राष्ट्रपति जी की शक्ति है पार्डनिंग पावर्स। पार्डनिंग मतलब पार्डन करना, क्षमा करना, क्षमादान की शक्ति, ये बहुत बड़ी शक्ति है। आप इसको ऐसे समझिए, गवर्नर की भी शक्ति होती है पार्डनिंग की और राष्ट्रपति की भी होती है। सही है। गवर्नर एक स्टेट का होता है, राष्ट्रपति जी पूरे देश के हैं, तो शक्तियों में भी तो डिफरेंशिएशन होगा ना। जैसे समझिए कि घर के अंदर आपके फादर और आपके बाबा जी अगर ज्वाइंट फैमिली में है तो, तो पापा की शक्ति कम होंगी और बाबा जी की शक्तियां ज़्यादा होंगी। वो सेम टू सेम ये इसी तरीके से छोटे मोटे पनिशमेंट के लिए तो वो कर देंगे, लेकिन कोई बहुत बड़ा कांड हो गया तो फिर वही हैंडल करेंगे ना उसको बड़े वाले जो हैं घर के, ठीक है। वो यहाँ पे ये है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनिएगा कि कौन सी ऐसी पावर्स हैं जो राष्ट्रपति जी के पास हैं, बाकी सब सारी तो एक जैसी हैं दोनों की, ठीक है ना, लेकिन दो पावर में राष्ट्रपति जी ज्यादा शक्तिशाली हैं। कौन सी? एक तो कोर्ट मार्शल की। कोर्ट मार्शल क्या होता है? कोर्ट मार्शल जो सेना अपने किसी अधिकारी को, किसी जवान को जो पनिशमेंट देती है वो कोर्ट मार्शल कहा जाता है, है ना। तो एक तो कोर्ट मार्शल की, और एक दूसरी होती है डेथ सेंटेंस, मृत्युदंड। ये इस इन दोनों सेंटेंसेज में, सेंटेंस का मतलब यहाँ पे वाक्य नहीं है, सेंटेंस का मतलब है बिगनर्स के लिए बता रही हूँ, दंड। तो डेथ सेंटेंस जो होता है और कोर्ट मार्शल जो सेंटेंस होता है उसको पार्डन करने का अधिकार सिर्फ राष्ट्रपति जी के पास होता है, गवर्नर के पास नहीं होता है, ये याद रखिएगा। अब ये जो पार्डन की पावर्स हैं ये राष्ट्रपति जी के आर्टिकल 72 में मेंशन की गई हैं। ये होती कौन कौन सी हैं, इसमें क्या है, कई टर्म्स यूज किए गए हैं और कई तरह से पार्डन किया जाता है जो कल्प्रिट होता है। उसमें सबसे पहले पार्डन क्षमा कर दिया, क्षमा मतलब उसकी सारी की सारी चीज़ें मतलब खत्म, उसका जो भी सेंटेंस दिया है उसको वो बिल्कुल फिनिश। दूसरा होता है कम्यूटेशन। कम्यूटेशन विनिमय मतलब दंड का स्वरूप हल्का कर देना, जो मतलब उसको पनिशमेंट दिया है उसको थोड़ा जैसे हा, वो हार्श है बहुत ज़्यादा तो उसको थोड़ा सा कम कर दिया, उसकी सिवियरिटी कम कर दी, कैरेक्टर उसका चेंज कर दिया, सही है। तीसरा है रेमिशन। रेमिशन का मतलब होता है छूट, मतलब समयावधि कम करना, कैरेक्टर तो वही रहेगा लेकिन क्योंकि उसका आ, जो वो कल्प्रिट है उसका वहाँ पे व्यवहार बहुत अच्छा है, जो उसको काम दिया जाता है वो काम बहुत अच्छे से करता है, है ना, तो उन उसके बेसिस पे उसका जो टाइम पीरियड होता है वो कम कर दिया जाता है। फिर तीसरी चीज़, चौथी चीज़ आती है रिस्पाइट। रिस्पाइट का मतलब होता है राहत। अब किसी को पनिशमेंट मिल गया है, लेकिन पनिशमेंट देने के बाद फिर ये है कि भैया उसकी कुछ स्पेशल केस है, वो स्पेशल केस मतलब जैसे फिजिकली चैलेंज्ड है या वो कोई वो लेडी है, वो प्रेग्नेंट है, तो ऐसे में फिर क्या होता है, ऐसे में जो दंड है वो थोड़ा कम कर दिया जाता है। और लास्ट है इसके अंदर रिप्रीव करना। ये टाइप्स ऑफ पार्डनिंग पावर्स हैं, टाइप्स ऑफ पार्डनिंग पावर्स कि किस तरीके से कैसे कैसे पार्डन किया जाता है, है ना। उसके बाद है रिप्रीव। ऐसा नहीं होता पार्डन का मतलब कि हर एक उसमें क्षमा ही कर रहा है, ये अलग अलग तरीके से पार्डन होता है। फिर है रिप्रीव। रिप्रीव का मतलब होता है दंड विराम। दंड विराम का मतलब है कि देखिए जैसे किसी को मृत्यु दंड दिया गया, गया है, अब उसका वो टाइम पीरियड आ गया है, लेकिन वो क्या होता है, आपने बहुत बार पेपर में पढ़ा भी होगा अगर आप फॉलो करते हैं न्यूज़ वगैरह तो उसमें बहुत बार आपने देखा होगा जैसे कि किसी को पनिशमेंट तो मिला था बहुत साल पहले और अचानक से अब उसको ये आया है कि अब उसको फांसी होगी, तो तब पता चलता है कि अच्छा उस साल हुआ था और ये सारा केस इस तरीके से था, तो इतना टाइम कैसे लग जाता है, इतना टाइम ये इन्हीं सब चीज़ों में लग जाता है। वो दंड विराम का मतलब यहाँ पे यही है, क्योंकि डेथ सेंटेंस ऐसा है कि वो इंसान चला गया फिर आएगा नहीं, है ना, तो उसको हर एक वो एक दिया जाता है, हर एक फैसिलिटी जिससे कि मतलब वो ये ना रहे उसके रिलेटिव्स को, सगे संबंधियों को कि हमें मतलब एक मौका नहीं दिया गया इसको गिल्टी साबित करने का, इस सॉरी इसको मतलब जिससे कि ये सही है, बेगुनाह है, या फिर ये कि भाई इसको इसका जो पनिशमेंट है वो कम हो जाए, वो साबित करने का हमें मौका नहीं मिला इस तरीके से, है ना। तो इसमें क्या होता है, एक फॉर टेम्पररी टाइम पीरियड उसका वो जो दंड है वो उसमें विराम लग जाता है, जैसे कि कुछ टाइम के लिए, फिर कुछ टाइम के लिए, है ना। और फिर जब सारे के सारे वो यूज़ कर लेता है, जितने भी प्रोविजंस हैं, जितने भी एक तरीके से उसको फैसिलिटी ये सारी दी गई है, वो सारी ये सारी चीज़ें यूज़ कर लेता है, तो उसके बाद फिर उसको वो पनिशमेंट दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, और ये लास्ट है राष्ट्रपति जी की जो सबसे एक तरीके से जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा यूज़ करती है, करा है, या ये कह लीजिए मिस यूज़ किया है, वो है इमरजेंसी पावर्स, आपातकालीन शक्तियाँ, है ना। आपातकालीन शक्ति मतलब इस ये तीन तरीके से होती है। आपातकाल आप समझ ही सकते हो शब्द से कि मतलब कोई ऐसी सिचुएशन हो गई जैसे वॉर, इंटरनल अग्रेशन या आर्म्ड रेबेलियन, यही शब्द हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यूज़ किए गए हैं। या तो युद्ध की कोई स्थिति है, युद्ध हो गया है, या इंटरनल अग्रेशन देश के अंदर, ये शब्द किसके लिए यूज़ किया गया है, नेशनल इमरजेंसी के लिए, है ना। या आर्म्ड रेबेलियन मतलब आपस में एक तरह से सिविल वॉर वाली जो सिचुएशन है वो उत्पन्न हो गई है देश के अंदर, तो नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। ये लगती है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत, आर्टिकल तीन थ्री फिफ्टी टू के तहत। भारत देश में, आज़ाद भारत देश में 1947 के बाद से और आज तक सिर्फ एक बार नेशनल इमरजेंसी का यूज़ किया है गवर्नमेंट ने, है ना। नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, उस समय इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी।
होता क्या है इमरजेंसी में, नेशनल इमरजेंसी में होता क्या है? नेशनल इमरजेंसी में ये होता है कि जो पूरी जो भारत के जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो उनकी जो पावर्स हैं वो सस्पेंड हो जाती हैं बिल्कुल, है ना, और पूरी की पूरी जो पूरी अथॉरिटी है वो सेंट्रलाइज्ड हो जाती है, सारी की सारी शक्तियाँ पहुँच जाती हैं केंद्रीय विधायिका के पास, है ना। मतलब जो सरकार है वो अपने अनुसार फिर बिल्कुल काम करती है और पूरा सेंट्रलाइज सिस्टम हो जाता है, सही है। तो ये होती है नेशनल इमरजेंसी। उसके बाद दूसरे तरीके की जो इमरजेंसी है जिसको बोलते हैं प्रेसिडेंट्स रूल, राष्ट्रपति शासन, इसका सबसे ज़्यादा मिसयूज आज तक भारत देश के इतिहास में हुआ है आफ्टर इंडिपेंडेंस। ये एक एक राज्य में लगता है। नेशनल इमरजेंसी राष्ट्रीय इमरजेंसी है, पूरे देश में लगेगी अंडर आर्टिकल 352। और जो प्रेसिडेंट्स रूल होता है, राष्ट्रपति शासन, जैसे भी रिसेंटली भी बहुत बार आपने ये सुना होगा वर्ड, ये राज्यों में लगता है। कारण इसके दो हैं, अंडर आर्टिकल 356 मेंशन किया है और अंडर आर्टिकल 365 इसको बताया है, है ना। अभी मैं बताऊंगी इसमें क्या है। लेकिन होता क्या है, ये दोनों के दोनों जो रीजंस है ना, ये ये रीजंस बहुत ज़्यादा ऑब्सक्योर हैं, क्लियर नहीं है। ये डिस्क्रिशन पे डिपेंड करता है गवर्नर के कि वो रिपोर्ट क्या बना के भेज रहा है। तो बहुत बार हमारे देश के अंदर ऐसा हुआ है कि समझिए कि राज्यों के अंदर जो दल है, जो सरकार है वो किसी अन्य दल की है और केंद्र के अंदर जो सरकार है वो किसी अन्य दल की है। तो ऐसा होता है कि दोनों में किसी बात पे भेद हो गया या ईगो प्रॉब्लम या कुछ भी आप कह लीजिए, तो सिर्फ इन दोनों प्रावधानों में से किसी एक का यूज करके वो वहाँ पे उस राज्य सरकार को भंग कर दिया जाता है और वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया है। बहुत बार इस तरीके के केसेस हुए हैं हमारे देश में। तो पहला क्या है, 356। 356 में क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग अगर वहाँ की गवर्नमेंट काम नहीं कर रही है तो गवर्नर साहब रिपोर्ट बना के भेजते हैं president के पास, है ना। फिर वो होम मिनिस्ट्री उसको देखती है और उसके हिसाब से फिर उस पर निर्णय लिया जाता है। गवर्नर का यहाँ पे रोल क्या है? गवर्नर ऐसा होता है कि ये जो व्यक्ति है ये सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, है ना। अगर एक ही पार्टी के हैं, मतलब केंद्र में भी वही दल है और राज्य के अंदर भी उसी दल की सरकार है, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम अराइज तब होती है जब गवर्नर, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया वो अलग दल के हैं और सरकार भी केंद्र में अलग दल की है और जो राज्य के अंदर जो सरकार है वो किसी अन्य दल की है, तो वहाँ पे बहुत बार ईगो क्लैशेस होते हैं और उसमें कई बार ये मिसयूज हो जाता है। दूसरी चीज़ है आर्टिकल 365। बहुत सारी बुक्स में आपको सिर्फ प्रेसिडेंट रूल के लिए 356 का मेंशन में आपको मिलेगा, 356 ही लिखा हुआ मिलेगा। और बहुत सारे आ, मैं कई इंस्टीट्यूट्स के नोट्स वगैरह जो होते हैं, जैसे कि आ, बच्चे मेरे को बताते थे क्लास के अंदर बताते हैं, तो उसमें क्या है 356 ही बताया जाता है। लेकिन आप स्टैंडर्ड बुक्स अगर पढ़ेंगे और किसी अच्छे संस्थान से आप पढ़ाई करेंगे तो वहाँ पे आपको दूसरा जो प्रेसिडेंट रूल का जो प्रावधान है वो है 365। 365 में क्या होता है, राज्य सरकार का केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों पे काम ना करना, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो गाइडलाइंस दी हैं, मतलब वो जो बता रहे हैं उन पे अगर राज्य सरकार काम नहीं करती है तो ये कि वैलिड रीजन हो जाता है केंद्र सरकार के लिए कि वो राष्ट्रपति शासन वहाँ पे उस राज्य के अंदर लगा देती है। और राष्ट्रपति शासन का मतलब क्या है, सरकार जो चुनी गई है वो सस्पेंड हो जाती है, गवर्नर साहब इंचार्ज हो जाते हैं एक तरीके से, पूरी की पूरी जो सत्ता फिर वो चलती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नर के द्वारा चलाई जाती है, सही है। और तीसरी इमरजेंसी होती है वो होती है financial emergency. Financial emergency वित्त इमरजेंसी, मतलब केंद्र सरकार एक तरीके से आप समझ लें दिवालिया हो जाना, पैसा नहीं है देश के अंदर। और ईश्वर के आशीर्वाद से हमारे देश में आज तक कभी भी ये इस टाइप की इमरजेंसी नहीं लगी है। ये इमरजेंसी अनुच्छेद 360 मतलब आर्टिकल 360 के अंडर में लगती है। यहाँ पे आके president जो है, ये पूरा चैप्टर फिनिश हो जाता है। अब हम लोग कल से एक नया पॉलिटिक का कोई चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आप इसको समझिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, लाइक कीजिएगा। Thank you so much, take care.